नगर पालिका निगम भिलाई क्षेत्र अंतर्गत अनाधिकृत विकास व निर्माण को लेकर सर्वे किया जा रहा है और इन्हें नियमितीकरण के दायरे में लाने के लिए नोटिस थमाया जा रहा है। नोटिस मिलने के बाद भी नियमितीकरण नहीं कराने वालों पर भिलाई निगम कड़ी कार्रवाई कर रहा है, जिसके तहत भिलाई निगम ने ऐसे आठ स्थानों पर सीलबंद करने की कार्रवाई की है।
निगम भिलाई द्वारा की गई सीलबंद कार्रवाई में बड़े होटल एवं संस्थान, भवन और दुकान शामिल हैं। नेहरू नगर जोन अंतर्गत दो स्थानों पर, वैशाली नगर जोन अंतर्गत चार स्थानों पर तथा शिवाजी नगर जोन अंतर्गत दो स्थानों पर नियमितीकरण नहीं करने वालों पर कार्रवाई करते हुए प्रतिष्ठान, संस्थान, भवन को सीलबंद किया गया। निगम प्रशासन की टीम होटल वत्स पहुंची। यहाँ बेसमेंट में बने हुए दो अलग अलग स्टोर रूम को सील किया गया तथा नजदीक में बने वत्स के दूसरे होटल में निर्मित पार्टी हॉल, जिसमें विवाह और जन्मोत्सव से संबंधित कार्यक्रम होते थे, इसे भी पुलिस प्रशासन की मौजूदगी में सील बंद कर दिया गया। वैशाली नगर जोन क्रमांक दो क्षेत्र में वार्ड क्रमांक चौदह शांति नगर क्षेत्र में नियमितीकरण नहीं कराने वाले चार भवन को निगम ने सील कर दिया। इसी प्रकार शिवाजी नगर जोन क्रमांक चार क्षेत्र में सपना टॉकीज पावर हाउस के समीप की दो दुकान को नियमितीकरण नहीं कराने पर सील कर दिया गया। निगम भिलाई की टीम अनाल होंडा एवं होटल सेंट्रल पार्क के अनाधिकृत निर्माण को भी सील करने के लिए कार्रवाई करने निकली थी। सूचना पाते ही इन दोनों संस्थान के संचालक नियमितीकरण कराने के लिए निगम दफ्तर पहुंच गए तथा नियमितीकरण के लिए आवेदन कर दिया, जिसके चलते इन दोनों संस्थान पर कार्रवाई रोक दी गई।
देखिए, नियमितीकरण को लेकर के लगातार सर्वे अभियान चलाया जा रहा है और इसके लिए माननीय आयुक्त महोदय के निर्देश पर जो है शिविर का आयोजन भी किया जा रहा है। इसी तारतम्य में जो है आ, सभी को सर्वे उपरांत में नोटिस भी दिया जा रहा है नियमितीकरण कराने के लिए और इसके लिए हमने हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया हुआ है। जो नियमितीकरण के लिए जो नोटिस जारी की है उसकी जो मियाद समाप्त हो जा रही है, उसके बाद जो ऐसे नियमितीकरण के जो अनाधिकृत विकास वाले क्षेत्र हैं, अनधिकृत विकास और अवैध निर्माण के जो पार्ट हैं, उनको सील बंद करने की कार्रवाई जो है निगम प्रशासन ने की है। ऐसे आठ स्थानों पर जो है सील बंद की कार्रवाई भवन और जो अनाधिकृत विकास के जो निर्माण थे उस पर की गई है और आगे भी इस प्रकार की जो कार्रवाई है सीलबंदी की, यदि नियमितीकरण नहीं कराते हैं नोटिस देने के बाद भी, तो यही प्रक्रिया जो है आगे भी जारी रहेगी।
भिलाई निगम के द्वारा बारंबार लोगों को अनाधिकृत विकास और निर्माण के तहत भवन अनुज्ञा के विपरीत निर्माण, मिली हुई स्वीकृति के विपरीत निर्माण, आवासीय प्रयोजन में व्यावसायिक निर्माण या बिना स्वीकृति के निर्माण का नियमितीकरण कराने की अपील की जा रही है। इसके लिए शिविर भी आयोजित किए जा रहे हैं। नियमितीकरण के दायरे में लाने के लिए नोटिस भी दिया जा रहा है। बावजूद इसके गंभीरता से नहीं लेने वाले भवन, संस्थान आदि को सील बंद करने की कार्रवाई की जा रही है और यह आगे भी लगातार जारी रहेगी। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट।